अगले न्यूज की तरफ बढ़ते हैं और ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग, एक्चुअली क्या है ना साथियों, इन दिनों मानसून सत्र चल रहा है और जब मानसून सत्र चल रहा है ना, तो मानसून सत्र के दौरान हमारे सांसदों के द्वारा या फिर हमारी लोकसभा राज्यसभा की कार्रवाइयों में जिस प्रकार की बातें निकल कर आ रही हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों के लिए जानने के लिए। रिसेंटली जो हुआ है वह वो, वो मैं आपको बताता हूं। आपको लालू प्रसाद जी की पार्टी का नाम पता होगा। लालू प्रसाद जी की पार्टी that is RJD, अगर आपको पता है, तेजस्वी यादव जिसके इस समय नेता हैं, उन्हीं की पार्टी से एक सांसद हैं, एमपी हैं, और उनका नाम है झा, मनोज झा। उन्होंने अपने द्वारा हाल ही में एक प्राइवेट मेंबर बिल राज्यसभा में प्रस्तुत किया। उस बिल की बहुत तारीफ हो रही है। तारीफ इतनी हो रही है कि उनकी प्रशंसा जो उनकी अपोजिशन में है, ऑब्वियस सी बात है सत्ता में आरजेडी नहीं है तो सत्ता में तो बीजेपी या एनडीए है, वो लोग भी तारीफ कर रहे हैं, ऐसा मीडिया हाउसेस से पता चल रहा है। क्या है ये पूरी कहानी, आइए मैं आपको बताता हूं। बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट जानकारी है। जिस बिल की आज हम चर्चा कर रहे हैं ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसे ध्यान से तैयार करें। मैं आपको इसको बताने का प्रयास करता हूं। साथियों, चर्चा है हेल्थ जो है उसको राइट टू लाइफ से जोड़ने के लिए राज्यसभा में बिल पेश किया गया है। यानी यूं कहिए कि जो हमारा हेल्थ का विषय है ना, इसको हमारे लिए हेल्थ फॉर ऑल के नाम से हमारे लिए महत्वपूर्ण बिलों के रूप में शामिल करने की चर्चा ये जो आरजेडी के सांसद हैं मनोज झा, इनके द्वारा रखी गई। यानी यूं समझ लीजिए कि इन्होंने देश के सामने एक बहुत अल्टीमेट चीज रख दी, और वो ये है, इन आरजेडी के एमपी मनोज कुमार झा साहब ने अपने द्वारा, मैं एक बार सारी बातें आपको समझाऊंगा ताकि आप इस इनके जो तथ्य हैं उनको समझ पाएंगे। यूं समझ लीजिए कि ये एक ऐसा बिल लेकर आए जिसमें राइट टू हेल्थ की बात की गई है। मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड दे देता हूं, फिर हम आपको इसके बारे में और डिटेल में जानकारी देंगे। तो आपके पास में जो टाइटल होना चाहिए वो होना चाहिए राइट टू हेल्थ, है ना। जिस प्रकार से राइट टू एजुकेशन हमारे पास है, राइट टू लाइफ हमारे पास है, राइट ऑफ फ्री स्पीच हमारे पास है, ऐसे ही राइट टू हेल्थ करके आप अपने पास टाइटल डाल लीजिए, क्योंकि भविष्य में इसके ऊपर प्रश्न आपसे किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। ये क्या है वो तो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है वो मैं आपको पहले बता देता हूं, ठीक है। Shashi Kumar Mishra sir, one nation one topic को एक अलग वीडियो में अपलोड कर दीजिएगा, सीएपीएफ एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। शशि कुमार मिश्रा बिल्कुल भैया कर देंगे, हालांकि पहले भी मैंने शायद इसके बारे में कुछ ना कुछ डाल रखा होगा, फिर से मैं एक बार के लिए डाल दूंगा, ठीक है बेटा। हाँ भाई, Turbine gaming thank you so much, कर लेंगे इसको, है ना। अब थोड़ा ध्यान से समझिएगा, मैं कुछ और कहना चाह रहा हूं यहां पर, एक बार देखो बेटा, तो है क्या, मैं इसको आपको अलग से समझाता हूं। पहले प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है। देखो हमारे देश में जो सत्तारूढ़ पार्टी है, सत्तारूढ़ पार्टी यानी कि जो सरकार में है इस समय, that is NDA, यानी कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यानी कई ग्रुपों का एक, कई पार्टियों का एक संगठन बना हुआ है, ठीक है। उसमें से सभी की सभी सांसद मंत्री नहीं है। उदाहरण के लिए एक बार के लिए हम ये माने, हमारे देश में 543 लोकसभा की सीटें हैं, मान लीजिए सत्ता पक्ष के पास 300 सीटें हैं, तो 300 के 300 मंत्री थोड़ी हैं। जो मंत्री नहीं है वो सभी प्राइवेट मेंबर हैं। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। हमारे देश में प्राइवेट मेंबर की परिभाषा क्या है, एक लाइन में अगर आपने सुन ली, जो मंत्री नहीं है वो प्राइवेट मेंबर है। तो अब आपके दिमाग में सवाल आने लगा, मंत्री नहीं है वो प्राइवेट मेंबर है, तो सर एक बात बताइए, किरण रिजिजू जी जो अभी अपन ने दिखाए थे वो क्या है? मैं कहा मंत्री है ना। बोले हाँ, तो मतलब वो प्राइवेट मेंबर नहीं है? बोले नहीं। तो सर बीजेपी का कोई और सांसद जो मंत्री ना हो, कोई भी एक्स वाई जेड लगा लो आप, उदाहरण के लिए जैसे मैं मेरा मेरे यहां का लूं, मेरे यहां पे योगी वो बालकनाथ जो है वो हैं, महंत बालकनाथ सांसद हैं, तो सर वो क्या हुए? वो तो एनडीए से ही हैं। मैंने कहा वो प्राइवेट मेंबर हुए। सर वो तो सरकार की पार्टी से ही हैं, तो क्या फर्क पड़ गया? हमारे देश में जो सरकार की पार्टी है ना, उससे फर्क नहीं पड़ता, मंत्री होने से फर्क पड़ता है। मंत्री हो तब तो गवर्नमेंट बिल है, और अगर मंत्री नहीं हो तो प्राइवेट बिल है। अभी बिल क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन फिलहाल के लिए शब्द को समझो, फिर आपके दिमाग में एक सवाल बनेगा, अच्छा अदर देन मिनिस्टर, तो सर एक बात बताओ, राहुल गांधी जी भी अगर कोई बिल लेकर आए, मैंने पूछा राहुल गांधी जी सरकार में है क्या? बोले नहीं सर अपोजिशन में है। तो अपोजिशन में है राहुल गांधी जी, तो ऐसी स्थिति में उन्हें क्या कंसीडर किया जाएगा? वो बिल ला भी सकते हैं कि नहीं ला सकते? ला सकते हैं, बिल ला सकते हैं, पास होगा या नहीं ये अलग सवाल है। बोले हाँ सर ये तो सही कह रहे हो। अब अगर मान लीजिए राहुल गांधी जी कोई बिल लेकर आते हैं तो वो कौन सा कहलाएगा? प्राइवेट मेंबर बिल कहलाएगा। मतलब समझ में आ गया? पहली लाइन में मैंने क्लियर कर दिया, मंत्री के अलावा हमारे संसद में जितने भी लोग हैं वो सब प्राइवेट मेंबर हैं, ठीक है। मनोज कुमार झा साहब जो हैं वो तो हैं खुद ही अपोजिशन से, तो ऐसी स्थिति में जब वो अपोजिशन से हैं तो उनके द्वारा अगर कोई बिल लाया गया है तो वो भी प्राइवेट मेंबर बिल ही कहलाएगा। तो उम्मीद है यहां तक का शब्द आपको क्लियर हो गया, ठीक है। तो हमने पहला तो शब्द समझ लिया प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है। अब हम समझते हैं बिल क्या होता है। बिल का मतलब है जी कोई प्रस्ताव लाया गया। आप यूं समझिए जैसे अपन अपने घर में बैठ करके आप अपने घर में बैठ करके प्रस्ताव रख रहे हैं कि साहब इस बार की छुट्टियों में कश्मीर घूमने चलेंगे। आपने अपने घर में प्रस्ताव रखा, प्रस्ताव समझिए कि एक बिल है। आपसे घर वालों ने तुरंत पूछा बेटा कश्मीर क्यों, तो आपने तुरंत आंसर दिया गर्मियों में कश्मीर बहुत अच्छा होता है, बर्फ के आसार होते हैं, दिखता है, ठंडा लगता है, बढ़िया ग्रीनरी होती है, सस्ते में घूमना थोड़ा मुश्किल है लेकिन अगर घूम लिए तो मजा ही आ जाता है, जन्नत की सैर हो जाती है। आप पूरी तरह तैयार थे आंसर लेकर के। मतलब ध्यान से सुनना, जो व्यक्ति प्रस्ताव बना रहा है उसको अपने बारे में सब कुछ पता है, यानी जो बिल लेकर आता है ना उसको सब पता है। तो मनोज कुमार झा साहब अगर प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आए हैं तो इनको प्राइवेट मेंबर क्यों कहा ये तो समझ में आ गया। बिल का मतलब हुआ प्रस्ताव लेकर आए हैं। अब सवाल होता है कि आपने अपना प्रस्ताव रख दिया, प्रस्ताव रखते ही आपके घर वालों ने आपकी बात को इज्जत से सुना, आपसे कहा कि बेटा महंगा बहुत पड़ता है, ऐसी स्थिति में अपन इस बार नहीं घूमने चल पाएंगे। आपने कहा कि फिर कहीं और ले चलो, बोले ठीक है कपड़े पहनो तो मैं वहां पे चौराहे पे ले जाकर आइसक्रीम खिला लाते हैं। बोले कहां, तो हम कश्मीर की बर्फ देखने की बात कर रहे थे, अब आप हमें ले जाकर चौराहे पर आइसक्रीम खिलाएंगे। बोले बेटा बस बजट थोड़ा कम है। मतलब यह है आपने जो प्रस्ताव रखा, अगर मान लीजिए वो पास नहीं हुआ, तो प्रस्ताव पास नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, आप प्राइवेट मेंबर थे, आपका प्रस्ताव फेल भी हो गया तो कौन सी कोई इज्जत निकल गई, क्योंकि आपकी तो वैसे भी वैल्यू नहीं थी। इसका मतलब बिल पास नहीं हुआ। लेकिन अगर मान लीजिए पापा ने प्रस्ताव रखा, और भी सोचो घर के गृह मंत्री ने यानी कि माताजी ने प्रस्ताव रखा, क्या प्रस्ताव रखा कि साहब इस बार तो कश्मीर घूमने जाना ही है। अब आप सब लोग क्योंकि मंत्री है ना, वो गृह मंत्री हैं, अब गृह मंत्री ने प्रस्ताव रख दिया और वित्त मंत्री भी वही है, प्रस्ताव रख दिया कि कश्मीर घूमने जाना है, मतलब ये गवर्नमेंट बिल है। और अगर ये बिल फेल मार गया, माताजी ने प्रस्ताव रखा पापा के सामने, परिवार के सामने कि जाना है, और ये बिल फेल मार गया, तो बिल फेल मारते ही आपको पता चल जाएगा क्या क्या फेल मार जाएगा फिर, मतलब सरकार गिर जाएगी, मतलब हो सकता है पिताजी को दो दिन का भोजन आउट हो जाए। इसका मतलब समझ में आया? इसका मतलब यह हुआ कि जो बिल है ना, ये जब गवर्नमेंट लेकर आती है ना, और अगर वो पास नहीं करवा पाई तो सरकारें गिर जाती हैं। तो बिल गवर्नमेंट से आया तब तो पास होकर रहेगा, प्राइवेट मेंबर से आया जरूरी नहीं है कि पास हो। बच्चों की बातें हर कोई बात थोड़ी पूरी कर देते हैं, बच्चे तो हर दिन हर दिन नई नई डिमांड रखते हैं, उनको थोड़ी पता है कि पैसा कहां से आ रहा है। तो प्राइवेट मेंबर बिल घर के अंदर बच्चे जैसी एक वो रखता है। लेकिन कई बार बच्चे कुछ समझदारी की बातें कर जाते हैं, उस समझदारी की बातों को अब पापा को लगेगा यार हमारे बच्चे हमसे ज्यादा समझदार हो गए क्या, तो पापा क्या करते हैं समटाइम्स उन बच्चों की बातों को कहते हैं कि हाँ बेटा बिल्कुल सोचेंगे, चिंता मत करो।
अगली बार पापा जो हैं वो कश्मीर की यात्रा का प्लान लेकर आए, लेकिन आपका नाम नहीं लगाया कि इसके कहने पर लाया हूं। वो अपनी तरफ से कहने लगेंगे कि कश्मीर का प्लान लाया हूं लेकिन थोड़ा सा उसमें वेरिएशन है। बोले क्या वेरिएशन है? वेरिएशन ये है कि अपन जो है ना ट्रेन से चलेंगे, फ्लाइट से नहीं चलेंगे, महंगा पड़ेगा। फिर आपने लगा कि हाँ यार बात मेरी मानी भी है और नहीं भी मानी है, कोई बात नहीं। मतलब ये होता है कि प्राइवेट मेंबर बिल एक बार के लिए तो फेल हो जाए, लेकिन सरकार को वो रास्ता दिखा जाता है कि आप ऐसा कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये बेसिक फिलॉसफी तो समझ में आ गई होगी। अब मुद्दे पर आ जाते हैं। मुद्दा यह है कि अपनी राज्यसभा के अंदर मनोज कुमार झा साहब ने राइट टू हेल्थ बिल 2021 प्रस्तुत किया। चूंकि ये प्राइवेट मेंबर है इसलिए ये प्राइवेट मेंबर बिल है, और चूंकि ये प्राइवेट मेंबर बिल है तो इसके पास होने की ज्यादा उम्मीदें नहीं है। लेकिन इसने सरकार को, इवन जो हमारे देश के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू साहब हैं, वो खुद इसकी तारीफ की है। उन्होंने कहा कि हमें बहुत अच्छा लगा कि सदन के अंदर इतनी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा हो रही है। झा साहब की बात पर यानी एक प्रकार से आप देख सकते हैं, hope the house function smoothly next week onward. इस बिल के बाद में वेंकैया नायडू साहब ने भी इनकी तारीफ करी। ये झा साहब हैं, इन्होंने अपने द्वारा बात रखी और कहा कि भाई हेल्थ के मामले पर डिबेट होनी चाहिए। हमारे देश में कई प्रकार की गरीबी है, लेकिन उस गरीबी में से अगर हम मेडिकल पॉवर्टी की बात करें, यानी कि जो इलाज कराने के कारण गरीबी आई है ना, वो हमारे देश के अंदर बढ़ती जा रही है। साथियों वास्तविकता है, ये फिगर्स हैं, कोरोना के कारण 230 मिलियन लोग गरीबी रेखा में चले गए, यानी उनकी आर्थिक स्थिति बदल गई, बिगड़ गई। ये लैंसेट की रिपोर्ट है। 230 मिलियन का मतलब हुआ 23 करोड़ लोग जो है ना देश के अंदर ऐसे हुए हैं जिनका आर्थिक परिदृश्य बदल गया कोरोना के कारण, ठीक है ना। तो इस वजह से एक बड़ा प्रश्न यह बनता है कि मेडिकल के कारण जो पावर्टी आई है उसका इलाज होना चाहिए। मेडिकल पावर्टी के ऊपर यानी कि जो इलाज है वो एक्सेसिबल होना चाहिए। ये इनके द्वारा जो बात कही गई वो मैंने आप लोगों को यहां पर बताने का प्रयास किया है। इन्होंने कहा कि डिस्कशन ड्यूरिंग कोविड 19, क्योंकि मल्टीपल टाइम ऐसा देखा गया है कि देश के भीतर मेडिकल मतलब कोविड 19 के दौरान इस प्रकार की स्थितियां आई, तो हमें चाहिए क्या, हमें इस शब्द को यह कहकर नहीं कि हम फ्री में इलाज दे रहे हैं, यह कहिए कि सिटीजन को अपना इलाज कराने का अधिकार है। जिस प्रकार हमारे देश में जीने का अधिकार है, कहीं घूमने का अधिकार है, ठीक उसी प्रकार से हमें हमारे देश में फ्री में इलाज कराने का अधिकार होना चाहिए। जिस प्रकार राइट टू एजुकेशन हमारे पास है, ऐसे ही राइट टू हेल्थ भी हमारे पास होना चाहिए। यह बात इन्होंने रखी। इन्होंने कहा हालांकि सरकार कुछ अच्छे काम कर रही है, जैसे कि एम्स का बनाना 2025 तक 22 नए एम्स बन जाएंगे, देश के अंदर डॉक्टर्स भी ठीक ठाक संख्या में हो जाएंगे, लेकिन हमें चाहिए कि जो हम जीडीपी के ऊपर खर्चा करते हैं, यानी हमारी हेल्थ के ऊपर जीडीपी का लगभग एक से डेढ़ परसेंट के आसपास खर्च होता है। हमें चाहिए कि हमारी हेल्थ पर हम ढाई परसेंट से ऊपर का खर्चा करें, ये इन्होंने बताया। और उन्होंने कहा कि हम देश के अंदर already universal declaration of human right जो यूनाइटेड नेशंस के द्वारा डिक्लेयर हैं, उनके आर्टिकल 25 के सिग्नेटरी हैं। फंडामेंटल राइट के तहत हम कहते ही हैं कि हम अपने देश के अंदर रहने वाले लोगों को फ्री यानी कि लाइफ विद डिग्निटी देंगे। तो ऐसी स्थिति में हम डिमांड करते हैं कि अपने देश के अंदर रहने वाले लोगों को अच्छी जिंदगी के नाम पर हेल्थ सर्विसेज उपलब्ध कराएं। कहने का मतलब है कि हमारे पास हेल्थ सर्विसेज जो हैं वो उनको अधिकार के साथ मिले, ऐसा ना हो कि अधिकार के नाम पर उनके साथ चीट हो जाए। एक प्रकार से यूं समझिए कि आज हमारे देश में यदि कोई बच्चा स्कूल में पढ़ना चाहता है तो उसके लिए सरकार स्कूल उपलब्ध कराती है। ऐसे यदि कोई व्यक्ति हमारे देश में इलाज लेना चाहे तो उसके पास इलाज उपलब्ध होना चाहिए, उसे इलाज के बिना मरने के लिए ना छोड़ा जाए। ये बहुत ही शानदार बातें यहां पर निकल करके आई। तो सवाल बनता है कि इसमें चैलेंज क्या है, मतलब सरकार मान क्यों नहीं रहती? तो आंसर ये है क्योंकि हमारे देश में साथियों पीएचसी यानी प्राइमरी हेल्थ सर्विसेज जो है ना, उनकी कमी है। हमारे पास धन का अभाव है, क्योंकि ओईसीडी के जो देश है ना, ऑर्गेनाइजेशन जो हमारे पास में जो डेवलप्ड नेशन उनका नेशंस हैं, वो अपनी जीडीपी का 2.3% खर्च करते हैं हेल्थ के ऊपर, हम 1.3% खर्च करते हैं क्योंकि हमारे पास में अभाव है, ठीक है ना। साथ में सब ऑप्टिमल पब्लिक हेल्थ सिस्टम है हमारे पास में, अभी बीमारियों से निपटने के लिए इतनी ज्यादा चीजें नहीं हैं जिनसे हम निपट सकें, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप लोगों को वो बात समझ में आ जाए। प्राइवेट मेंबर बिल और पब्लिक मेंबर बिल क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया, और उम्मीद है कि अगर ऐसा सरकार एक बार के लिए भी सोचने में कामयाब हुई तो निश्चित ही लाभ होगा, ठीक है। सरकार को एक प्रकार से मार्ग तो मिल ही गया, हमने तमाम प्रकार के राइट्स की बात की है, अगर ऐसा हुआ तो आने वाला समय थोड़ा सुखद होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेशन को शेयर करते रहिए। फिलहाल के लिए इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो इसे अपने सभी साथियों के साथ जरूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मेरा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका यूज करके फिलहाल के लिए एसएससी कैटेगरी के अंदर 12 अगस्त तक के लिए एक ऑफर चल रहा है, विशेष रूप से 41% डिस्काउंट के साथ में, जिसमें कि आपको 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है महज साफ 7499 में, जिसमें आपको जीके एंड जीएस का कोर्स भी मिलने वाला है। इस वीकेंड को मेरी क्लासेस होने जा रही हैं एसएससी कैटेगरी में। सिमिलरली मैथ्स एंड रीजनिंग और इंग्लिश की क्लासेस भी एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ आपको दी जा रही हैं। 6 मंथ्स का एक्सटेंशन आपको इसी ऑफर के साथ दिया जा रहा है, तो go and get the subscription by using ANKIT10 referral code. किसी भी प्रकार की तकनीकी सहायता के लिए टेक्निकल टीम को seven eight seven eight one five triple eight two पर कॉल कर सकते हैं। मुझसे कनेक्ट रहने के लिए आप मेरे Telegram channel Ankit Awasthi sir पर जुड़ सकते हैं। Thank you so much.